हेलो स्टूडेंट्स, और कैसे हैं आप? देखिए, आज का ये जो वीडियो है उसमें लेक्चर 15 क्लास 11 से ही रिलेटेड है और आज का टॉपिक है द Parabola, कॉनिक सेक्शन का एक टाइप Parabola. Parabola के बारे में हम आज स्टडी करेंगे। इस वीडियो में मैं इस Parabola के बारे में आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो इसकी मैंने एक डेफिनेशन लिखी है, लेकिन इससे पहले भी ये डेफिनेशन, कॉनिक सेक्शन की जो डेफिनेशन थी वही डेफिनेशन है एक तरह से, ठीक है। ये बुक्स में आपको लिखी हुई दिखे, दिखेगी आपको, ठीक है। तो देखो, मैं इसको ज़रा समझाता हूँ। डेफिनेशन ऑफ Parabola, ये एक डेफिनेशन मैं पहले भी समझा चुका हूँ, वो एक कॉमन डेफिनेशन थी, एक कॉनिक सेक्शन की थी, तो वही है डेफिनेशन ये। थोड़ा सा इसमें हर, जैसे Parabola है, इलिप्स है, हाइपरबोला है, तो थोड़ा थोड़ा चेंज है डेफिनेशन में, और पूरा अगर उसका पूरा जो थीम देखा जाए डेफिनेशन का तो वो एक ही है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा चेंज कर दिया जाता है उसमें, ठीक है। तो देखिए जरा, तो definition of Parabola, a Parabola is the locus of a point. Parabola जो है वो किसी पॉइंट का एक ऐसा लोकस है which moves in a plane, जो किसी प्लेन में इस तरीके से मूव होता है कि such that its distance from a fixed point, जो मूवेबल पॉइंट जो है उसकी डिस्टेंस इस फिक्स्ड पॉइंट से इन द प्लेन, प्लेन के अंदर इज ऑलवेज इक्वल, इक्वल होती है। मतलब फिक्स्ड पॉइंट से मूवेबल पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो इक्वल होती है किसके, to its distance from a fixed straight line in the same plane. Plane दोनों सेम रहेंगे, ठीक। ये, आ, इसमें इस डेफिनेशन को इस तरीके से, आ, मैं, मैंने समझाने का, आ, एक्सप्लेन करने का आपको प्रयास किया। अब मैं इसको और सिंपल वे में, ये बुक्स में लिखा रहता है, मैंने इसको आप अभी आपके सामने रीड किया और इसको और सिंपल वे में मैं अभी आपको फिगर बना के समझा देता हूँ, ठीक है। इसी डेफिनेशन को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो देखिए जरा क्या है कि ये कोई मूवेबल पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट मान लो X Y, X Y coordinate ही रहेंगे क्योंकि सारा जो कॉनिक सेक्शन है वो two D, two dimensional geometry में ही है, ठीक है ना। तो ये मैंने पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट ले लिए, ठीक है। आप पी पॉइंट, अ, कोऑर्डिनेट ना भी लें तब भी चल जाएगा काम, ठीक है, लेकिन मैंने कोऑर्डिनेट में यहाँ शो कर दिए, ठीक है। ये कोई मूवेबल पॉइंट है, ठीक है ना, या वेरिएबल पॉइंट कह सकते हैं इसको हम, वेरिएबल पॉइंट, ठीक। और ये कोई आपका फिक्स्ड पॉइंट है, ठीक, और ये कोई आपका यहाँ स्ट्रेट लाइन है। तो ये जो पॉइंट है वो इस तरीके से मूव होता है, ये जो पॉइंट है वो इस तरीके से मूव होता है, होता है कि इसकी, इस पॉइंट की डिस्टेंस इस फिक्स पॉइंट से और इस स्ट्रेट लाइन से हमेशा इक्वल होती है। इस कंडीशन में मूव हो, बात क्लियर हो गई। ये जो वेरिएबल पॉइंट है इसकी डिस्टेंस इस फिक्स पॉइंट से और इस पॉइंट की डिस्टेंस इस फिक्स्ड स्ट्रेट लाइन से, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस ऑलवेज इक्वल, ठीक है ना। इस कंडीशन में अगर ये पॉइंट मूव होता है, जैसे मान लो यहाँ आ गया ये पॉइंट, तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, फिर पॉइंट यहाँ आ गया तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस ऑलवेज इक्वल। इस कंडीशन में अगर ये पॉइंट मूव होता है तो इस पॉइंट का जो पाथ है, ये जो पॉइंट जो मूव हो रहा है, ये जो एक पाथ बना रहा है, इस पाथ को हम Parabola कहते हैं, ठीक। तो कंडीशन डेफिनेशन में क्या थीम निकल के आया, क्या, अ, रिजल्ट क्या निकला कि ये, ये रहना चाहिए कि P F is equal P M. ये डेफिनेशन इसकी ये डेफिनेशन है Parabola की डेफिनेशन में केवल ये कंडीशन ही मेन है कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस इक्वल होना चाहिए। इस कंडीशन में अगर ये पॉइंट मूव होता है, ये तो फिक्स पॉइंट है, ये नहीं मूव हो रहा है, ये हो रहा है, तो मूव होके यहाँ आ गया, फिर इधर चलता जा रहा है और ये इस टाइप से मुंह इसका खुलता हुआ चला जाएगा। तो ये जो पाथ बन रहा है, जरा जो मेरा जो मार्कर घूम रहा है, ये जो पाथ है, ये जो कर्व है, इस कर्व को ही हम Parabola कहते हैं, ठीक है। कंडीशन क्या है कि ये डिस्टेंस इसके इक्वल, ये डिस्टेंस इसके इक्वल, ये डिस्टेंस इसके इक्वल, इस कंडीशन में मूव हो। वो यही बात यहाँ इस डेफिनेशन में ये जो लिखा हुआ है वो यही बात कह रहा है। मैंने इसको सिंपल वे में समझा दिया, ठीक है ना, क्लियर हो गया। अब देखो मैं इसको थोड़ा और एक्सप्लेन कर रहा हूं इसी बात को, कुछ यहाँ Terminology है उसको समझें।
क्या है Terminology उसको देखें जरा। मैंने यहाँ एक्स वाई प्लेन ड्रॉ किए, एक्स और ये आपका एक्स डैश, ये वाई, ये आपका वाई डैश, ये ओरिजिन है, ठीक है। अच्छा, यहाँ कोई पी पॉइंट है, मान लो ये कोई पी पॉइंट है, ये वेरिएबल पॉइंट, यहाँ ये कोई फिक्स्ड पॉइंट है, इसे हमने एस मान लिया, ठीक है। ये पॉइंट जो है ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका टू डायमेंशनल हमने एक्स वाई प्लेन यहाँ ड्रॉ कर लिया, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये कोई वेरिएबल पॉइंट ले लिया, ये कोई फिक्स पॉइंट ले लिया, मैंने एक्स एक्सिस पर कोई फिक्स पॉइंट ले लिया सपोज करो, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं है वो एक्स एक्सिस पर ही हो, वो यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है ये पॉइंट, मैंने यहाँ एक्स एक्सिस पर ले लिया, ठीक है। अच्छा, अब ये कोई फिक्स्ड लाइन है, ठीक, और ये पॉइंट जो है वो क्या कंडीशन है, डेफिनेशन क्या थी कि ये डिस्टेंस और इस ये जो स्ट्रेट लाइन है, इस स्ट्रेट लाइन से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस रहती है, ठीक है ना, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, पॉइंट यहाँ आ गया तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, ठीक है, और ये डिस्टेंस और आपका ये डिस्टेंस, और मान लो फिर यहाँ आ गया पॉइंट तो ये डिस्टेंस और ये, ये डिस्टेंस, ऐसे पॉइंट यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा, ऐसे चलता जाएगा और ये ऐसे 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 चलता जाएगा। तो मैं इसको जब ये पॉइंट्स को, ये ग्राफ, ये ऐसे तो ग्राफ ड्रॉ करते हैं, तो मान लो इसको अपन मिलाते हैं, इन पॉइंट्स को हम मीट करते हैं आपस में, तो वो ऐसा ऐसा कुछ जाएगा, ठीक है, इस टाइप से ये कुछ, मान लो यहाँ पॉइंट है ऐसा। तो ये जो है आपका एक Parabola का ग्राफ हो गया, या ये जो कर्व जो मैंने ड्रॉ किया है कर्व भी कह सकते हैं, या इस पॉइंट का ये लोकस कह सकते हैं, ये आपका Parabola है, Parabola, ठीक। अच्छा, अब यहाँ कुछ Terminology है, वो क्या है उसको समझ लो कि ये जो फिक्स्ड पॉइंट है इसका एक नाम है स्पेशल, इसको हम फोकस कहते हैं, क्या बोलते हैं? फोकस, और इसको हम एस से डिनोट करते हैं जनरली, ठीक है। ये आपका पॉइंट वेरिएबल पॉइंट कह सकते हैं या मूवेबल वेरिएबल पॉइंट, ठीक। ये जो लाइन है फिक्स्ड लाइन, ये लाइन लाइन में बार बार लाइन ही बोल रहा था इसको, और मैंने ये पहले, इससे पहले वीडियो में भी ये लाइन लाइन बोला, मैंने कहा हम आगे डीपली इसको समझाएँगे, तो आज मैं इसको हर Terminology को यहाँ क्लियर किए देता हूँ। इस लाइन को हम डायरेक्ट्रिक्स बोलते हैं, इस लाइन को हम डायरेक्ट्रिक्स बोलते हैं। ये जो लाइन है, लाइन नहीं बोलेंगे, डायरेक्ट्रिक्स, ठीक। तो अब हम क्या कहेंगे कि ये जो पॉइंट है वो इस तरीके से मूव हो रहा है कि उसकी डिस्टेंस, अब fixed point, fixed point word use कर रहे थे हम यहाँ पर, ठीक है ना। ये फिक्स्ड पॉइंट, ये क्या था? फिक्स्ड पॉइंट। अब ये फिक्स्ड पॉइंट क्या हो गया? फोकस हो गया, ठीक। और fixed straight line, fixed straight line वो क्या हो गई? डायरेक्ट्रिक्स हो गई, ठीक है। सेम प्लेन, ये जो है फिक्स्ड पॉइंट जिस प्लेन में उसी प्लेन में ये आपका लाइन है। डेफिनेशन भाई, ये पॉइंट तो ये लाइन सब एक ही प्लेन में है, टू डी प्लेन है, टू डायमेंशनल, ठीक है। क्लियर हो गया। तो ये फोकस हो गया, ये डायरेक्ट्रिक्स हो गया, और ये जो आपका ये अपॉन में ये लिखना है, मीन्स एस पी अपॉन में पी एम, एम मान लो इस पॉइंट को, ठीक है, ये हमने एम मान लिया, एम ले लिया ये, ठीक है। ये जो है इसको हम एस पी, एस पी अपॉन में पी एम, ये अपॉन में ये, ये रे, ये डिस्टेंस अपॉन में ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अपॉन में ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अपॉन में ये डिस्टेंस, ठीक है ना। ऐसे इधर ये आ जाएगा, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ऐसा, ठीक है ना। तो ये जो डिस्टेंस है, इस ये डिस्टेंस अपॉन में ये डिस्टेंस, मतलब एस पी अपॉन में पी एम, इसी को हम इसेंट्रिसिटी कहते हैं, इसेंट्रिसिटी, और हम इसको ई से डिनोट करते हैं, इसमें भी ई लेटर से, ठीक है ना। कहने का मतलब है ये जो है ई लेटर से, एस पी अपॉन में पी एम। अब हम बार बार इसेंट्रिसिटी पूरा वर्ड नहीं लिखेंगे, ये जो रेशो है, इस रेशो, रेशो वर्ड है, रेशो जो है, इस रेशो का नाम एक तरह से इसेंट्रिसिटी हो गया। इस रेशो को हम इसेंट्रिसिटी कहते हैं और इसको हम इसेंट्रिसिटी पूरा लिख कर ई से डिनोट करेंगे। तो यहाँ जो है ई की वैल्यू क्या आई भाई, जब ये और ये दोनों इक्वल हैं, मान लो ये, ये डिस्टेंस 5 है, ये डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर है और ये भी डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर है, तो भाई क्या हो जाएगा आपका एस पी अपॉन में पी एम, मतलब 5 अपॉन में 5, 5 से 5 कैंसिल हुआ मतलब 1 आ गया, ठीक। तो जब इसेंट्रिसिटी 1 के इक्वल है, ठीक है ना, तो वो Parabola होता है, ये हम ये भी पहले बता चुके हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर डेफिनेशन है। तो ये, ये इन दोनों का जो रेशो है वो इसेंट्रिसिटी होता है, उसकी वैल्यू 1 होती है, ठीक है ना, वो 1 के इक्वल होती है Parabola के अंदर, क्योंकि ये लाइन और ये लाइन दोनों, इन दोनों की डिस्टेंस इक्वल है। क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। तो जब ये 1 के इक्वल होता है, इसका मतलब क्या हो गया कि एस पी अपॉन में P M is equal 1, cross multiply करिए, this implies S P is equal P M. तो कहने का मतलब ये कंडीशन फॉलो होनी चाहिए कि S P is equal P M. Parabola के लिए, Parabola की जो मेन डेफिनेशन है वो ये है, क्योंकि 1 है और 1 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्रॉस होके ये रिजल्ट आएगा। तो ये इसकी डेफिनेशन है, ठीक। तो इसेंट्रिसिटी, ये आपका डायरेक्ट्रिक्स, ये फोकस, अच्छा, और ये जो आपका ये जो एक्स, एक्स एक्सिस है कह सकते हैं हम, जिस पर फोकस, फोकस से जो लाइन गुजरती है उसको हम एक्सिस कहते हैं। इस Parabola का ये एक्सिस है, एक्सिस ऑफ Parabola। क्लियर। ये जो लाइन है जिस पर फोकस है उसको हम एक्सिस ऑफ Parabola कहते हैं। अच्छा, और या फोकस जिस लाइन से गुजरता है उसको एक्सिस ऑफ Parabola कहते हैं, या ये ऐसे भी कह सकते हैं कि ये जो डायरेक्ट्रिक्स है, ये डायरेक्ट्रिक्स पर जो परपेंडिकुलर लाइन रहती है, ये क्या है, एक्स एक्सिस इस पर क्या है, परपेंडिकुलर है, उसको हम एक्सिस ऑफ Parabola कहते हैं। ये भी कह सकते हैं इस डायरेक्ट्रिक्स पर जो लाइन परपेंडिकुलर है वो एक्सिस ऑफ Parabola है। अच्छा, और ये जो आपका Parabola है, ये Parabola का जो कर्व है, कर्व और ये एक्सिस जहाँ इंटरसेक्ट करते हैं इसको हम वर्टेक्स कहते हैं, इसको हम वर्टेक्स कहते हैं। क्लियर, ये क्या हुआ, वर्टेक्स, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा ये सारी Terminology समझ में आ गई होगी। ये वर्टेक्स है, इंटरसेक्शन किसका इंटरसेक्शन है, एक्सिस एंड Parabola का जो इंटरसेक्शन पॉइंट है वो वर्टेक्स है, और जो डायरेक्ट्रिक्स, डायरेक्ट्रिक्स पर जो परपेंडिकुलर लाइन है वो एक्सिस है, या जिस पर फोकस लाई करता है वो एक्सिस है, और ये फिक्स्ड पॉइंट फोकस है, ये वेरिएबल पॉइंट है, और ये फिक्स्ड लाइन डायरेक्ट्रिक्स है, और ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस, ये अपॉन में ये, ये जो रेशो है उसको हम इसेंट्रिसिटी कहते हैं। क्लियर हो गया होगा सारा Terminology, ठीक। तो ये Parabola का एक इस टाइप का कर्व होता है, ठीक है। चलिए अब देखिए आगे, इसको नोट करना हो नोट कर लीजिए, इसका जो भी स्क्रीनशॉट लेना हो, ठीक है, देख लीजिए आप इसको अपनी तरफ से जैसा भी करना हो। और मैं अब इसको मिटाई देता हूँ। अब जब मैं क्वेश्चंस को सॉल्व करूँगा, ठीक है, तो क्वेश्चन सॉल्व कर, करने के करते समय हम ये पूरा फिगर इस टाइप से इस Parabola का नहीं बनाया करेंगे, ठीक है ना। ये तो मैंने समझाने के लिए पूरी Terminology समझानी थी इसलिए ऐसा किया। ये पूरा इधर से ये कर्व, ये, ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, ये कुछ नहीं बनाना है। क्वेश्चन सॉल्व करना है तो केवल डायरेक्ट्रिक्स शो करना है और वेरिएबल पॉइंट शो करना है। जब क्वेश्चंस को मैं सॉल्व करूँगा तो directrix, variable point and fix point, केवल इतना, क्योंकि इन्हीं की आवश्यकता है। डेफिनेशन में यही लगते हैं। मीन्स हम डायरेक्ट्रिक्स को ऐसे शो कर देंगे, ये कोई डायरेक्ट्रिक्स है और यहाँ से यस ये डायरेक्ट्रिक्स और यहाँ से कोई डिस्टेंस, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये कोई पी पॉइंट है वेरिएबल और ये कोई फिक्स पॉइंट है एस, खत्म मामला। तो आपका ऐसा हो जाएगा ये। यहाँ से डेफिनेशन बस ये डिस्टेंस निकालिए और ये डिस्टेंस निकालिए, दोनों को इक्वल कर दिए, कर दीजिए, वो डेफिनेशन है Parabola की। यही तो डेफिनेशन है Parabola की। S P, S, S P F is equal P M, और इन दोनों को इक्वल करने के बाद और इनको फिर सॉल्व करिए। इस डेफिनेशन को फिर हम सॉल्व करते हैं यहाँ पर S P is equal P M. यहाँ से एस पी जो है ये कोऑर्डिनेट दे रखे होंगे एक्स वाई में, वेरिएबल पॉइंट है ना, तो आपका two D, two dimensional geometry की बात हो रही है तो एक्स वाई प्लेन होगा, इसके एक्स वाई कोऑर्डिनेट होंगे तो यहाँ, और इसके भी कोई कोऑर्डिनेट होंगे तो यहाँ से हम टू पॉइंट्स डिस्टेंस, भाई इस, इसकी डिस्टेंस निकालने के लिए ये आपका इसके कोऑर्डिनेट और इसके कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, तो हम डिस्टेंस फार्मूला लगा के ये डिस्टेंस निकाल लेंगे, और इस पॉइंट से इस लाइन की इक्वेशन दे रखी होगी तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये निकाल देंगे, तो दोनों को यहाँ रख देंगे और दोनों को रखने के बाद में इसका स्क्वायरिंग बोथ साइड करके इसको सॉल्व करेंगे तो फिर Parabola की इक्वेशन फाइंड हो जाएगी। ऐसे इक्वेशन फाइंड करते हैं तो केवल हमें इतना बनाना है। तो देखो मैं जरा एक क्वेश्चन करता हूं आपके सामने, क्लियर हो जाएगा वो।
अब मैं इसको सबको मिटाई देता हूँ, काम खत्म हो गया आपका ये। देखिए जैसे एक क्वेश्चन है कि find the equation of parabola whose focus is minus three zero. Find the equation of parabola, क्या कह रहा question, find the equation of parabola, ठीक है ना, हुज फोकस इज माइनस थ्री और जीरो, ये फोकस है, फोकस के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, ठीक है ना। And the directrix, and directrix की जो इक्वेशन है, डायरेक्ट्रिक्स भी, डायरेक्ट्रिक्स जो है आपका, उसकी equation x plus five is equal zero दे रखा है, बस। अब देखिए जरा, तो इसका सॉल्यूशन कैसे करना है। Find the equation of parabola, parabola की हमें क्या करना है, इक्वेशन फाइंड करना है, Parabola की इक्वेशन, ठीक है ना। Find the equation of parabola, हमें इक्वेशन फाइंड करना है Parabola की। हुज फोकस, उसका फोकस ये दे रखा है, और डायरेक्ट्रिक्स जो अभी मैंने समझा है Terminology, उसकी इक्वेशन ये दे रखी है। तो हमें क्या करना है कि केवल ये वेरिएबल पॉइंट यहाँ पर P और जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई मानना है हमें, हर बार मानना है, और ये आपका कोई फोकस है जिसके कोऑर्डिनेट ये हमने एस से डिनोट कर दिया, माइनस थ्री और ज़ीरो दे रखे हैं। देखिए जरा, ये फोकस यही तो होता था, और ये आपका इधर डायरेक्ट्रिक्स हो जाएगी, कोई डायरेक्ट्रिक्स की जो इक्वेशन दे रखी है वो हमारा x plus five is equal zero दे रखा है, ये, ये दे रखी है डायरेक्ट्रिक्स, और ये आपका इसको इधर कनेक्ट कर दिया, और डायरेक्ट्रिक्स जो है, ये जो डायरेक्ट्रिक्स जो लाइन है हमारा, इस पर ये परपेंडिकुलर होता है। बस इतना बनाना है, ठीक। ये फोकस हो गया, फोकस यहाँ लिख दिया, ये वेरिएबल पॉइंट इसको आपको मानना है, ये हमें लेट करना है हर बार। ये डायरेक्ट्रिक्स दे रखा है जिसकी इक्वेशन ये दे रखी है, इसको आप एम मान लीजिए। अब देखिए by definition of parabola, question बड़ा आसान हो जाएगा। डेफिनेशन ऑफ Parabola क्या है, S P is equal P M, यही तो बताई थी डेफिनेशन, मैं S P is equal P M. तो देखो एस पी को हम कैसे निकाल सकते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूले से, क्योंकि एस, एस पी भाई इनके जो एंड पॉइंट के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं, एस का कोऑर्डिनेट ये है, पी का कोऑर्डिनेट ये दे रखा है, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो तो एस पी आ जाएगा। तो देखिए जरा रूट एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर और आपका वाई माइनस जीरो का स्क्वायर चेक करें, is equal P M, P M ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है किस पर, इस स्ट्रेट लाइन पर। तो ये हमने कॉन्सेप्ट बताया था कि कोई पॉइंट है, ये मान लो पी, जिसके कोऑर्डिनेट आपका एक्स वन और ये वाई वन दे रखे हैं, और इस पॉइंट से किसी लाइन पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। जब इस लाइन की इक्वेशन दे रखी हो, इस लाइन की इक्वेशन दे रखी हो, तो वही कंडीशन यहाँ लग रही है। तो उसका क्या होता था, ये पी एम, तो पी एम बराबर क्या होता था वहाँ पर, ये आपका ये इस लाइन की इक्वेशन मान लो A X plus B Y और plus C is equal zero, ऐसी कोई लाइन की इक्वेशन दे रखी है, तो आपका A X one plus B Y one plus C upon में root A square plus B square, ये फॉर्मूला था ये मोड के अंदर, याद आ रहा होगा। तो देखें जरा इस ये इक्वेशन एक जनरल इक्वेशन है, इस, इस इक्वेशन के फॉर्म में इसको चेंज करो जरा। तो देखो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स या वाई वाला टर्म नहीं है तो zero into Y plus five बराबर जीरो, फुल फॉर्म में लिख दिया इसको। इसी इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि वाई नहीं, हमें कोफिशिएंट निकालना है ना, तो इसलिए हमने वाई जीरो इंटू वाई लिख सकते हैं। अच्छा, ये पॉइंट है एक्स वन वाई वन, ये पॉइंट है, इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो देखो क्या हो जाएगा यहाँ पर पी एम, तो पी एम जो है आपका ये एक तरह से ये आ जाएगा। हम्म, देखो जरा ए, ए मतलब इसका कोफिशिएंट ये A one into X one, ये एक्स वन एक्स, ठीक, plus Y B, B B यहाँ पर क्या है, जीरो है, वाई तो प्लस जीरो इंटू वाई और प्लस का सी, सी की जगह पे क्या है फाइव अपॉन रूट में वन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, ये आ गया। ठीक, समझ में आया। और इसे मैं सॉल्व कर दूं आगे तो क्या हो जाएगा, ये आपका x प्लस फाइव अपॉन में रूट वन भाई रूट वन तो मतलब वन, खत्म मामला, x प्लस फाइव बचा इधर। अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, चलो मैं इसको यहाँ के, के देता हूँ, यहाँ आ जाएगा ये, ठीक है ना। अब देखिए क्या हुआ, ये रूट एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर और plus y square is equal x plus five, ये बचा। एक तरह से मोड में रख दो, इसको रखना चाहो। अब देखिए यहाँ रेडिकल साइन है, रेडिकल साइन हटाना है तो मुझे स्क्वायरिंग बोथ साइड करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स। तो देखो ये रूट हट जाएगा तो x प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर और यहाँ x प्लस फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ स्क्वायर कर दिया तो इस मॉडुलस साइन को हटा दो उसको, ठीक है, कोई मतलब नहीं उसका, क्योंकि मॉडुलस का मतलब क्या होता है, पॉजिटिव करना, तो स्क्वायर हो रहा है तो स्क्वायर भी पॉजिटिव ही करेगा, स्क्वायर के नेगेटिव साइन पॉजिटिव, तो आपका स्क्वायर खोलिए जरा, तो देखो ए प्लस बी का तो x square plus nine plus का six x plus y square is equal x square plus twenty five plus का टेन एक्स। चेक करें, इसको खोल दिया, देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, क्लियर। अच्छा अब इन दोनों टर्म को इधर ले आइए चाहे तो, ठीक है ना, तो देखो वाई स्क्वायर और प्लस का सिक्स एक्स, वाई स्क्वायर ये है ही, प्लस का सिक्स एक्स माइनस का टेन एक्स इधर आएगा, ठीक है, अ, और आपका माइनस प्लस का नाइन और माइनस का twenty five is equal zero. Check कर लो, देखो वाई स्क्वायर यहाँ था ही और ये सिक्स एक्स और नाइन यहीं पर है, सिक्स एक्स और नाइन और ये ट्वेंटी फाइव और ये टेन एक्स इधर लिया है हमें, तो ये आपका, आ, वो हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से मिटाई देता हूँ, तो देखो ये इसका आंसर वाई स्क्वायर, और ये माइनस का फोर एक्स और माइनस का सिक्सटीन इज इक्वल ज़ीरो, या y square is equal four x plus sixteen. This is final answer. This is the equation of parabola. This is the equation of parabola. ठीक, क्लियर हो गया। तो ये मोड, मोड का क्लियर हो गया होगा, मोड को हटा दिया, वो स्क्वायर हो रहा था इसलिए कोई मतलब नहीं उसका, ठीक है। तो ये आपका Parabola की इक्वेशन आ गई। तो इस टाइप से हमें ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, केवल डेफिनेशन, बस एक तो डिस्टेंस फार्मूला लगेगा, इधर डिस्टेंस फॉर्मूला लगेगा और इधर जो है आपका किसी पॉइंट से किसी लाइन पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस वाला फॉर्मूला लगेगा। परपेंडिकुलर किसी पॉइंट से किसी लाइन पर परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैसे निकालते थे, मतलब वो वाला फॉर्मूला आपका P M is equal A X one plus B Y one plus C upon में root A square plus B square. ये पी एम, पी एम निकालने के लिए ये फॉर्मूला लगेगा। इन दोनों को इक्वल करना है और फिर उसके बाद में यहाँ पर स्क्वायर, स्क्वायरिंग बोथ साइड करना है, क्योंकि रेडिकल साइन हटाना है यहाँ से, इस इधर वाले में आपका ये रूट का साइन आता है स्क्वायर रूट वाला, तो इसलिए स्क्वायरिंग बोथ साइड करना है, उसको सॉल्व करना है, सिंपल सिंप्लीफाई करना है। जितना सिंप्लीफाई हो जाए वो आगे कंफर्टेबल जोन में पहुंचना चाहिए, मतलब जितना सिंप्लीफाई हो सकता है पॉसिबिलिटी, बस उतना करिए, उसके बाद में आंसर है। ये Parabola की इक्वेशन होगा, ठीक है ना। इस टाइप से ये क्वेश्चंस हमको करने हैं। क्लियर हो गया? तो ये पूरा Parabola का सारा सिस्टम आपकी समझ में आया होगा यहाँ पर, ठीक है। अच्छा चलिए फिर तो ये आप वीडियो आपको समझ में आया होगा। Parabola क्या है, Parabola की Terminology, Parabola से related definition, focus, eccentricity, directrix, axis, vertex, ये क्या होते हैं वो सब मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। तो ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। और इस वीडियो को आप लाइक करिए, शेयर करिए अगर ये आपको पसंद आया हो तो, ठीक है। चलिए, thank you.